हलो एवरिवन, वेलकम डू वाइफ एडुकेशन, वाइफ एडुकेशन की इस वीडियो में आज हम एक नई सीरीज स्टार्ट करेंगे UPSC के EPFO and APFC एग्जाम के लिए Most Expected Questions सीरीज यही सीरीज का सेट नंबर वान रहेगा जिसमें हम 20 Most Important Questions कवर करेंगे डेटेल में आप सभी को पता चल चूगा होगा, आपका जो एक्जाम है वो 2 जुलाई संडे वाले दिन कनेक्ट होगा ठीक है, 2023 में, सिर्फ और सिर्फ आपके एक्जाम में 10 दिन बचे हैं इस पेपर को कलियर करने के लिए त्यारी करने के लिए यह जो सिर्फ होगी, ठीक है, इसमें हम इन 10 दिन में काफी सारे सेट्स आप तक लेके आएंगे बिल्कुल एक्जाम ओरेंटेड कोश्चन्स कवर होंगे हर इक सेट में ठीक है, और इसके जो एड्मिट कार्स हैं वो भी आउट हो चुके हैं आप अपने जो एड्मिट कार्स हैं वो भी डाउनलोड कर सकते हो, यह पेसी की ओफीशल साइट से, ठीक है यह सेट्टमबर बन मैं आप तक लेके आ रहा हूँ, मेरा नाम है मोहित गर का So, लेट स्टार्ट दे वीडियो सबसे पहला कोशन देखे, in which of the falling place of Mesopotamia the textual reference for industry in the form of Dilmum, Magan and Meluja was reported यानि Mesopotamia का कौन सा प्लेस है, जिसमें से हमें textual reference मिलता है industry का, in the form of Dilmum, Magan and Meluja ठेक है, यह जो form है, इस form में textual reference मिलता है Mesopotamia के कौन से प्लेस है, option आप यहाँ पे देख सकते हो A, B, C and D, इस question का जो सही उतर है हमारा वो है यह option, akad जो akad, जो place है Mesopotamia का, यहाँ से हमें textual reference मिलता है industry का, इस question का सही उतर है हमारा यह option, akad which of the following ruler of Kashmir constructed the channels for irrigation on Jellum River यानि कौन से राजा थे, कौन से शाशक थे, कश्मीर के, जिनके द्वारा channel जो है, वो construct किया गया था, irrigation के लिए Jellum River के उपर Jellum River के उपर, जो irrigation के लिए channel बनवाय गया था, construct करवाय गया था यह राजा थे, कश्मीर के, इनके द्वारा बनवाय गया था, इनका नाम क्या है option यह आप देख सकते हो, आप A, B, C and T यह जो राजा थे, इनका नाम है, अवंती वर्मन जो अवंती वर्मन राजा है, इनके द्वारा बनवाय गया था channels for irrigation on Jellum River इस question का सही उत्तर है हमारा C option अवंती वर्मन उसके बाद next question देखिए, third number question इसमें दो listे हमें दिये गई है इनको आप से में match करना है एक में name दिया गया है जिना का और दूसरी list में दिया गया है cognizance, इनको आप से में match करना है सबसे पहले देखिए, आदी नाथ आदी नाथ जो है, ये associating किसके साथ बुल के साथ, ये match हो जाएगा fourth के साथ, यानि A जो है ये match होगा fourth के साथ उसके बाद शान्ती नाथ शान्ती नाथ match होगा हमारा dear के साथ इसी तरह नेमी नाथ कौँच शाल के साथ और परशवनाथ जो है ये match हो जाएगा सनेक के साथ यानि 4, 3, 2, 1 इस question का answer बनेगा हमारा इस question का B option 4, 3, 2, 1 यानि इस question का answer होगा हमारा B option Which of the following minor rock addict of Ashoka engraved the numerical number of both in words and figures यानि इसमें से कौँचा option है हमारा जिसमें से जो numerical number दिये गए है वो इसमें से कौँच से addict पर पाए गए थे पहली बार ये पुचा गया मैं इस question में numerical number जो है ये words and figures दोनों में पाए गए है ऑप्शन यान पर आप देख सकते हो कौँच सा minor rock addict है जिसमें से जो ये जो numerical number है ये पाए गए मस्की गुजदारा ठीक है उसके बाद अहरोरा जाफर पंगरोरिया इस question का जो सही उतर है हमारा वो है अहरोरा जो अहरोरा जो है ये है minor rock addict जिसमें से numerical number जो है ये words and figures में दोनों जो है वो पाए गए थे नुमेरिकल नमबर ते words and figures में इस question का answer बनेगा हमारा C option आहरोरा arrange the following in chronological order and selected the correct answer from the codes given below इनको हमने chronological order में arrange करना है सबसे पहले ताहमाज नामा भाई ताहमाज खान इनको सबको सबसे पहले arrange करना है सबसे पहला कौन सा आएगा हमारा सबसे पहले आएगा दाविस्तान इ मुजाहिब भाई मोहसिन फनी यानि सबसे पहले आएगा हमारा second ठेक है ये दोनों option हमारे नहीं हो सकते इस question के answer उसके बाद उसके बाद आएगा हमारा इबार्त नामा मिर्जा भाई मुहमर हरसी यानि उसके बाद third आएगा हमारा two के बाद third दुनों में दिया गया है उसके बाद next देखिए next आएगा हमारा ताहमाज नामाः by ताहमाज खान यानि सबसे पहले वाला उसके बाद last में आएगा हमारे पास जगना माँ बाई काजी नुरम महामद यानि लास्ट में आएगा फोर्थ यानि इस कोश्टन का अंसर बनेगा हमारा C option 2, 3, 1, 4 2, 3, 1, 4 उसके पार नेक्श कोश्टन देखे 6th number question और reconciliation of Vedanta and Shewight of Beliefs was developed by which of the following यानि reconciliation of Vedanta and Shewight of Beliefs यह develop किया गया है किसके द्वारा ठीक है किसके द्वारा ड्वारा ड्वारा किया गया है ठीक है option यहाँ पर देख सकते हो आप A, B, C and D इनको develop किया गया है अपाया दिक्षिता के द्वारा अपाया दिक्षिता के तोर डिवेलप किता गया है रिकंसलेशन ओव वेदान्ता एंड शेवाइट विलीफ्स इन दोनों को डिवेलप पर जो किया गया है वो किया गया है अपाया दिक्षिता के द्वारा इस question का सही उत्र है हमारा अपाया दिक्षिता ए अप्षन उसके बार नेक्श देखिए Which facts are true about विजे नगर अम्पाइर विजे नगर अम्पाइर के बारे में हमें चार statements दिए गई है पुचा गया है इन में से कौन सी statement true है Women were employed as wrestlers, astrologers and soothsayers Women जो है इनको wrestlers and astrologers and soothsayers बनाया जाता था एंप्लोई किया जाता था ठीक है यह बिल्कुर सही है यानि जो women थी, wrestler भी थी, astrologers भी थी इस विजे नगर अम्पाइर में ठीक है, soothsayers भी थी यानि जो city थी विजे नगर की वो उसमें seven citadels थे, यह भी बिल्कुर सही है ठीक है, यानि पहली दोनों जो statement है बिल्कुर सही है ठीक है, इसमें पहली नहीं है, इसलिए हमारा answer नहीं हो सकता उसके बाद next question, next देखे third statement अमुक्ता मल्यादा said to have been composed by कृष्णा देवराया comments ब्रह्मनाज as a provincial governors ठीक है, यानि हमें इसमें third statement में कहा गया है अमुक्ता मल्यादा के दोरा कहा गया ठीक है, said to have been composed by कृष्णा देवराया comments ब्रह्मनाज by provincial governors यह भी बिल्कुर सही statement है उसके बाद देवराया 2 had appointed muslim in his army देवराया 2 जो है इनको अपॉइंट किया गया था Muslims in his army यह भी बिल्कुर सही है ठीक है, यानि चारों की चारों जो statement है बिल्कुर सही दी गई है, इसलिए हमारा answer बनेगा इस question का डिया option, first, second, third and fourth are correct Which of the following changes in the इक्तादारी system was not introduced by फिरोशात तुगलग यानि इन में से कौन से changes है इक्तादारी system में जो introduced नहीं किये गये थे फिरोशात तुगलग के द्वारा ठीक है, यह पुछा गया इस question में सबसे पहला, he restored the system of payment of salaries to soldiers by land assignments now called वजफ यानि इनके द्वारा restore किया गया था system payment of salaries का soldiers को जो दिया जाता था ठीक है, वजफ इसको नाम दिया गया, यह बिल्कुल सही statement है The वजफदार्ज, holders of such assignments were another group of इक्तादार्ज जो वजफदार्ज, जो होते थे holders such assignment were another group of इक्तादार्ज, यह बिल्कुल सही है ठीक है, the system of sub assignment of land मुक्तिस, मुक्तेस to their soldiers was also started system जो है sub assignment का, ठीक है, यह भी start किया गया था, यह भी बिल्कुल सही है He reasonably enforced the non-transfer of assignments ठीक है, इसके द्वारा reasonably enforced किया गया था non-transfer of assignments, यह जहां पे statement गलता है यही पुछा गया था, कौन सा introduce नहीं किया गया, यही नहीं किया गया, यहीं नहीं किया गया इसी एंसर बनेगा हमारा इस question का, D option He reasonably enforced the non-transfer of assignments Arrange the following events in chronological order यह जो event जब-जब हुए है, उनको हमने arrange करना है chronological order में, ठीक है सबसे पहले इस कांसर देख लो, इस कांसर जो है हमारा वो है, 4, 2, 3, 1 4, 2, 3, 1 सबसे पहले, जो इसमें सबसे पहले, जो करनेटिक वार दी गई है ठीक है, सबसे पहले जो first करनेटिक वार है, यह कब हुई थी जो पहली जो करनेटिक वार हुई थी यह उ cardiologist 744 से लेकर 848 टक का ठीक है 844 से लेकर 848 टक का ठीक है उसके बाद जो इसमें दिया गया है Second Carnatic War Second Carnatic War कब हो रुई थी यह उई थी 749 से लेकर 52 टक का 52 टक का ठीक है 749 से लेकर 725 टक का ठीक है उसके बाद Next देखे Battle of Achi Athone यह हुई थी 1744 में उसके बाद फर्स्ट जो एंगलो मैसूर वार हुई थी ये हुई थी 1777 में 67 में और 69 में खतम होगी थी और फर्स्ट एंगलो सिख वार फर्स्ट एंगलो सिख वार अगर इसको औरेंज करने की कोशिश की जाए तो सबसे पहले कौंस आजाएगा हमारा सबसे पहले आजाएगा फोर्थ यानि 1746 है इसमें सबसे पहले 1744 वार पहले आजाएगा यानि 4th से स्टार्ट होगा ठीक है उसके बाद 1749 वार 2nd करनेक्टिक वार उसके बाद 3rd वार और एंगलो सिख वार जो है इसके बाद हुई थी ठीक है 1444 में हुई थी जो फर्स्ट एंगलो सिख वार हुई थी यानि इसमें जो अंसर बन जाएगा हमारा वो बन जाएगा D option ठीक है 1744 वाली उसके बाद 1749 वाली फिर 1747 वाली और फिर 1845 वाली इसलिए अंसर बनेगा D option Moralian Mentor Reforms Aimed Data Moralian Mentor Reforms का जो एम था वो क्या था ठीक है सबसे पहली statement देखे Increasing number of members in legislative council and center यह number of members है इनको legislative council में increase करना के अंदर में यह बिल्कुर सही है Separate electorate for Muslims यह भी बिल्कुर सही है Reserved seats in provincial assemblies for Dalits Dalits की कोई बात नहीं कही थी Education को भी प्रमोट करने के लिए कोई बात नहीं कही गई थी इस मॉडले Mentor Reforms में यह इस question का answer बनेगा A option Only first and second only correct इसका answer बनेगा हमारा first and second only correct उसके बाद नेक्ष देखे जो साल्ट मार्च जो start किया गया था ठीक है इस तरफ हमें place दिये गए है इनको आपस में match करना है ठीक है सबसे पहले देखिए सबसे पहले जो place है वो है माला बार माला बार जो है माला बार इसमें से जो साल्ट मार्च start किया गया था इस place है माला बार से वो किसके द्वारा start किया गया था ये start जो किया गया था वो किया गया था K-Kalapan के द्वारा यानि ये मैच हो जएगा हमारा थर्ड के साथ K-Kalapan उसके बाद Udissa उडिसा जो है इसमें से जो स्टार्ट किया गया था वो किया गया था Gopabandhu-Caudari के द्वारा ये मैच हो जएगा फर्स्ट के साथ यानि सबसे पहले 3 फिर 1 ठीक है 3 1 यानि एक ही ऑप्षन है हमारे पास D option उसके बाद Tamil Nadu जो प्लेस है ठीक है यहां से स्टार्ट किया गया था किसके द्वारा C. Raji Kopalachari और बिहार से माहा देवलाल शरफ के द्वारा इसलिए अंसर बनेगा हमारे इस question का 3 1 2 4 3 1 2 4 which of the following statements about Awad are correct Awad जो है Awad इसके related हमें 4 statements दी गई है हमें पुछा गया है कौनसी statement सही है इन्हों 4 statements में सबसे पहली देखिए statement The subsidiary alliance was imposed on Awad in 1801 जो subsidiary alliance imposed किया गया था कब 1801 में यह बिल्कुल सही statement है अचारी that will drop into our mouth one day was stated by Lord Dalhoji in 1851 about Awad अचारी that will drop in our mouth one day यह जो statement थी यह कहा गया था किसके दवारा Lord Dalhoji के दवारा 1851 में Awad के बारे में यह भी बिल्कुल सही है Awad was formally annexed to the British Empire in 1876 1876 में नहीं 1876 में इसको जो है Britishers के दवारा कबजे में ले लिया गया था यानि थर्ड स्टेटमेंट गलत है The life was gone out of the body was lamented from Nawaz Nawav Vazid Ali Shah who was dethroned and exiled to Kolkata on the pretext of misgovernance यह भी बिल्कुल सही है Nawav Vazid Ali Shah जो है इनको dethroned कर दिया गया था ठीक है Miss Governance के कारणा ठीक है यह बिल्कुल सही है fourth statement यानि पहली दूसरी और चौथी statement बिल्कुल सही है इसलिए अंसर बनेगा इस question का हमारा पहली दूसरी और चौथी A option में दिया गया है इसलिए अंसर बनेगा A option What are the true about the cabinet mission plan cabinet mission plan के बारे में हमें statements दी गई है चार पुछी गई है कौनसी statement सही है ठीक है कौनसी statement सही है सबसे पहली statement इसलिए बिल्कुल सही बिल्कुल सही है ठीक है पुछी गई है यह भी बिल्कुल सही statement है अज़कर सिमिलर अप्लिकेशन इन बेंगौल पंजाब में इस परकार का कोच भी नहीं देखा गया सिर्फ और सिर्फ बेंगौल में यह जो statement है वो valid होती है इसलिए हमारा अंसर बनेगा इस question का पहली तिनो statement सही है चौथी जो statement है वो गलत दी गई है इसलिए अंसर बनेगा इस question का हमारा B option फर्स्ट, सेकेंड एंड थर्ड स्टेटमेंट इस करेक्ट अल्ली दा प्लेस वेर जेलम ब्यास रीवर रावी एंड चनाव जोईन टोगैदर इंटू इंडस यानि जो प्लेस है जेलम, ब्यास, रावी चनाव एंड जेलम एंड इंडस ये पांच और जो रीवर जी मिलती है इस प्लेस को क्या बोलते हैं इसको कहते हैं मिथान कोट जो पाकिस्तान में है इसलिए अंसर बनेगा इस question का यह option मिथान कोटिन पाकिस्तान उसके बाद next देखिए list burn में Tom, मकवरे और list 2 में place दिए गए हैं जहाँ यहाँ पे इनके जो मकवरे हैं वो दिए गए हैं सबसे पहले शमशेर खान्ज टॉमब शमशेर खान की जो tom है मकवरा है ये बटाला में है ये मैं चोज़ेगा 2nd के साथ ठीक है उसके बाद हुमायू का जो मकबरा है ये कहाँ पे है ये है दिली में ये मैं चोज़ेगा हमारा 4th के साथ ठीक है जहांकर का जो मकबरा है ये कहाँ पे है ये है लाहूर के पास शादरा बाग में ठीक है यह match हो जाएगा हमारा first के साथ ठीक है first और जो मुहम्मद मौमिन एड हाजी जमाल जो है इनकी जो मकवरा है वो नकोदर में हो जाएगा काहँ पे जलंदर में ठीक है यानि 2413 20413 2413 यानि अंसर बनेगा डियर आप्शन 2413 read the following statements about चिस्ती सिलसिला carefully जो चिस्ती सिलसिला जो है इसके लेटेड हमें statement से गही है और पुछा गया है कौनसी statement ही इसमें से correct है सबसे पहली statement है दाता गंज बक्ष एड़ शेग फरीद शकर गंज वाज वर सूफी सेंटस ऑफ चिस्ती सिलसिला जो फरीद शकर गंज एड़ दाता गंज बक्ष ये जो कहते हैं ये कहते हैं सूफी संत चिस्ती सिलसिला में है ये 15th century में ये statement गलते है यान पे ठीक है उसके बाद संत मोहिंद्यून जो है अजमेर से और निजामुदीन ओलिया जो है दिली से इनके दोरा इसलाम फिलाया गया नौर्थ सेंट्रल इंडिया में एड रजिस्तान में ये चिस्ती सिलसिला से बिलाउं करते हैं ये बिलकुर सही statement है ये भी बिलकुर सही है दूसरी तीसरी और चौथी statement बिलकुर सही है यानि इस question का अंसर बनेगा हमारा first option ये option दूसरी तीसरी और चौथी जो statement है बिलकुर सही है बाकि जो पहली statement है यह यहाँ पर रहों हो जाएगी इसलिए answer बनेगा इस question का ये option उसके बाद reasoning and math के option देखते है ठीक है एक कहते simple analog जो clock है ठीक है इसमें 12 बचके 15 minute का time हुआ हुआ है ठीक है इसमें जो angle बनेगा वो कितने degree का बनेगा गंटे वाली सुई और minute वाली सुई के बिचकार अगर देखा जाए सबसे बहले 12 बारा यहाँ पर बज़ेंगे और जो 15 होंगे यहाँ पर होंगे यानि 3 की सुई यहाँ पर होगी ठीक है बारा पंदरा होने का मुतलब क्या है छोटी जो सुई होगी वो यहाँ पर होगी और जो वड़ी सुई होगी वो यहाँ पर होगी अगर देखा जाए इसमें कितना फर्क है, यानि एक दो आजाएगा 12 से लेकर 1 तक, एक से लेकर 2 तक, 2 से लेकर 3 तक, ठीक है? मिन्ट वाली सुई जो है ये एक एक interval में कितने degree का angle बनाती है वो बनाती है यानि 5 मिन्ट में जो angle बनाती है वो कितने degree का बनाती है 6 degree का ठीक है इसमें देखा जाए अगर तक कितने डिगरी का एंगल बनेगा 30-30 डिगरी का एंगल बन जाएगा ठीक है, एक मिन्ट में 6 डिगरी का एंगल बनाती है 5 मिन्ट में कितना बन जाएगा, 30 डिगरी का ठीक है, यानि यहाँ पे भी 30 का यहाँ पे भी 30 का, यहाँ पे भी 30 का इसमें से ये घटा देंगे, कितना फर्क हो जाएगा? ठेक है, फंद्रा मिंट में, 0.5 तिकरी एंगल बनाती है, गंडे वाली सुईवीजवी होती है एक मिंट में, और 15 मिंट में कितना डिकरी का एंगल बनेगा? वो multiply कर देंगे 90 degree से minus कर देंगे 67 degree और कितना अंसर रहेगा हमारा 82.5 degree इसलिए answer बनेगा इस question का हमारा डिया option 82.5 degree 82.5 degree उसके बाद next देखिए 18 number question आईशा के दुआरा investor किये गए है X amount ठेक है fixed deposit में एक amount X amount वो deposit किये गए और 6% rate of interest मिलता है ठेक है उसके बाद जितना पैसा मिला उसको एक साल के बाद उसका half इसने 5% पर interest पर जो है वो spend कर दिया और बचा हुआ जो पैसा है उसका आदा 3% पर जो saving account में रहने दिया और जो उसका आदा था वो उसने खर्च कर दिये ठेक है हमें पुछा गया इस question में जो X की value वो कितनी है और last में जो amount बचती है वो कितनी बचती है इसमें हम माननेंगे 400 क्योंकि इसमें हमने 2-3 बार जो है वो half value करने इसलिए हम माननेंगे 400 रुपे ठेक है अगर 400 रुपे X की value है principle sum जो है वो कितना है 400 रुपे 6% interest लगता है 6% interest यानि चाची के 24 यानि एक साल बाद जो amount हो जाएगी वो कितनी हो जाएगी 424 रुपे एक साल बाद जो amount हो जाएगी वो कितनी हो जाएगी 424 रुपे ठेक है 424 का जो आदा है वो इस आईशा के दौरा 5% interest पर जो है वो spend किया गया यानि 424 का जो आदा होगा वो कितना होगा 212 कितने rate of interest पर 5% एक साल के लिए बटे कितना जाएगा 100 उसके बाद 212 बचगे 212 का कहते 106 जो है वो खर्च कर दिये ठीक है यह जो spend कर दिये यह जो 106 रुपे है बचे 106 रुपे जो है वो 3% rate of interest पर spend कर दिये बटे कितना जाएगा हमारा 100 ठेक है 212 गुना 5 किया तो value कितनी आजएगी हमारी यह value कितनी आजएगी 106 गुना 3 किया 318 बटे कितना जाएगा 100 106 गुना 318 यानि 1378 बटे कितना जाएगा 100 यह value कुतनी बन गई हमारी 13.78 13.78 और यह जो value हमारे बास आ चुकी है यह interest आ चुक है एक्चुल में ठीक है और जो amount है वो कितनी बन जाएगी दूसरे साल के बाद अगर देखा जाए spend कितनी की थी 212.00 रुपे यह spend किये 106.00 रुपे यह spend किये इन दोनों को add कर देंगे 318 ठीक है 318 रुपे ठीक है 318 प्लस 13.78 यह दोनों add किये अगर value उनकी देखा जाए तो कितनी value आ जाएगे हमारे पास 318 और 331 331.78 यह value हमारे पास आ चुकी है यह actual में जो value है वो कितनी है 99534 कितनी value के साथ multiply किया जाए कि नडिन में 534 जो है यह value बन जाए इसको 99534 बनाने के लिए 300 से multiply करना पड़ेगा ठीक है 300 से multiply करना पड़ेगा अगर 300 से यहाँ पर multiply किया है हमें x की value पुछा गया है x की value कितनी मानी हमने 400 400 को भी हमें 300 से multiply करना पड़ेगा 400 गुना 300 किया तो value कितिना देगी 1,20,000 यही हमें इस question में पुछा गया था इस question का answer बढ़ेगा हमारा C option 1,20,000 उसके बाद 19 number question देखिए 19 number question में कहा गया है Water flowing from a tap at a constant rate R liters per minute can fill a cylindrical tank in 6 minutes यानि जो tank है इसको water जो है water की एक tap लगाई जो 6 minutes में ये जो tank है वो fill कर देती है R liters जो पानी है वो एक minute में जो है इस tank में डलता है यानि total जो tank की capacity अगर देखा जाए tank की total जो capacity हो गई वो कितने होगी 6R क्योंकि R जो liter है एक minute में डाला जाता है 6 minute में tank जो फिल हो जाता है चेह मिन्ट में कितीन अपर डल जाएगा, 6 लिटर, या फिर हम कह सकते हैं 6R, ठीक है, R लिटर से पानी डलता है इसलिए हमने माल लिया, कि 6R जो पानी या वो डल गया इस टैंक में 6 मिनिट में, ठीक है, उसके बाद हमें कहा गया है, एक होल किया गया इस टैंक के बॉटम मे so that water flows out of the tank at a constant rate one third of the rate of flow water from the tank यानि जो पानी एक तेहाई जो पानी है वो नीचे फ़लो कर जाता है ठीक है जो पानी है एक तेहाई वो टैप जो है जलती रहती है और पानी जो है वो फलो नीचे कर जाता है क्याँ कि नीचे जो है एक होल है हमें पुछा गया इस question में when the tank gets full the hole gets sealed automatically if the tank is empty to begin with the water starts flowing from the tap at a rate hour liters per minute how long will it take for the tank to become full ठेक है tank को fill करने के लिए कितना समा लग जाएगा ये पुछा गया है अगर one third पानी जो है वो निकल जाता है तो बाकी जो time लगया वो कितना लगेगा r into 2 by 3 ठीक है यानि total जो capacity वो कितनी है 6R की one third जो है ये पानी जो है rate of low है ठीक है और जो बाकी जो r into 2 by 3 हो जाएगा यानि ये value कितनी बनगी है हमारी 2R by 3 time कितना लगेगा 6R पानी जालना है और इस ratio में ड़लेगा पानी 6R पटे कितना लगा देंगे हम 2R into जो 3 आउपर चला जाएगा 2 एक हम 2 2 तेच्छे R से R कैंसल हो जाएगा 3 into 3 यानि 9 minute में जो tank है वो फिल हो जाएगा इस capacity के हिसाफ से इसलिए अंसर बनेगा इस question का हमारा view option 9 minutes 20 number question देखिए last question C is a circle with radius R is greater than 0 C जो है एक circle का C जो है एक circle है जिसमें एक radius है जो की R जो है ये 0 से बड़ा है ठीक है then circumference जो है area यानि circumference और area के बारे में बात की गई है अगर इसमें देखा जाए equal की बात की गई है तो हम क्या कर सकते है circumference को बराबर करते है area के circumference का formula होता है 2 pi r area का होता है pi r square ठेक है एक r के साथ r cancel और pi के साथ pi cancel यहाँ पे r बची r is equal to value को तिन आगी 2 यानि इसमें हमें ये पता चल गया जो circumference है ये area के बराबर हो जाएगा जब जो radius है वो 2 होगा 2 cm होगा ठेक है यहाँ पे दिया गया है circumference जो है r का can never be equal to its area ये बिल्कुल गलता है अगर 2 value होगी बिल्कुल बराबर हो सकते है circumference and area area of c is definitely greater definitely कुछ नहीं होता यानि अगर value छोटी मने जाएगी तो छोटा भी जो है वो हो सकता है जो area है ठेक है अगर a की value मान ली जाए तो यहाँ पे value कितनी होगी 2 pi r 2 into 2 into pi के साथ pi cancel कर दी जाए तो 2 value आजएगी circumference की और यहाँ पे value कितनी आजएगी pi की value pi के साथ pi cancel कर दिया r into r इसलिए जो area है यह जुरूरी नहीं है कि बड़ा ही आएगा greater ही आएगा the area of c is definitely greater ठेक है यानि जो area है c का वो definitely कहते greater है it's circumference except यह accept कहा गया है r is less than 1 यह भी गलत हो गया ठेक है उसके बाद fourth statement देखे the area of c is definitely greater than its circumference except r is equal to less than 2 यही statement है बिल्कुर सही है जब बराबर होगा यह फिर less than होगा ठेक है यह जो definitely greater हो जाएगा इसी वजा से यानि जो area जो है c का यह बड़ा हो जाएगा जब circumference एड़ा circumference एड़ा जब r is equal to or less than 2 होगा यानि इस question का अंसरो बनाएगा इस question का अंसरो बनेगा हमारा day option so यह था हमारा set number 1 UPSC के EPFO and APFC exam के लिए set number 1 जिसमें हमने 20 questions कवर किये हैं काफी detail में कवर किये हैं अगर आप इस series की PDF डाउनलोड करना चाते हो तो आप हमारा telegram channel जिसका नाम है Wifi education उसको join कर सकते हो उसमें आपको जो इस series की PDF है वो विल्कुल free of cost में जो है प्रवाइड की जाएगी आप हमारा telegram channel जो है वो join कर सकते हो इस set number 1 में वस इतना ही मिलते हैं इस series के set number 2 में so thank you so much